UPPSC RO/ARO 2021 की कट ऑफ क्या जानी चाहिए, इस पर काफ़ी लोगों ने कहा इस पर एक वीडियो बनाने को। हालांकि इच्छा नहीं थी, काफ़ी नेगेटिव चीज़ें हैं कि रिवाइज आंसर की नहीं देते हैं, कट ऑफ खुद आयोग नहीं बताता है, और तीसरी बात है कि इतनी सारी नकल की घटनाएं जो सामने आई, फिर भी नकारात्मक चीज़ों को नज़रअंदाज करते हुए हम अपना काम करते हैं, बाकी तो जो आयोग करेगा वो तो दिखाई पड़ेगा ही। आंसर की आने के बाद फिर से एक बार विश्लेषण करेंगे। आप लोगों का जो फीडबैक आया उसके आधार पर यह कट ऑफ मैं बताने जा रहा हूँ। दूसरा पेपर जो सामान्य हिंदी का था वो बहुत ही सिंपल आ गया था, जिसमें अगर आप जो 10 साल का मैंने सॉल्व करवाया था हिंदी वाला वही देख लेते तो हो जाता काफ़ी। बाकी जो जो भी आया आसान ही आया था, सरल पेपर था। एक दो प्रश्नों में ऐसा है कि वहाँ विवाद है कि दो एक से ज़्यादा आंसर सही हो सकते हैं, ठीक है, वो तो आयोग देखेगा, आप लोग बाद में उसके लिए करिएगा प्रयत्न कि चेंज करे, वो तो बताएगा नहीं चेंज करेगा कि नहीं, खैर वो सब बातें दूसरी हैं। यहाँ बात है कि जितने प्रश्न सही हैं उस पर कट ऑफ क्या रहनी चाहिए उसके आधार पे। तो दूसरा पेपर जो था उसमें आसानी से 55 से 60 किया। मैंने पहले भी बताया था कि 55 से 60 आप करके आओगे तो 55 से 60 मैक्सिमम लोग इसमें हैं, एक दो नंबर इधर उधर होगा, बहुत ज़्यादा कम होगा तो बावन हो जाएगा। इतना आपका हो गया है इजीली इसमें, इस पेपर में, हिंदी वाले प्रश्न पत्र में। तो जितने लोगों को सेलेक्ट करना है उन्हें, उतने लोगों का तो हिंदी में इतना है आराम से। लेकिन फर्स्ट पेपर की बात जहाँ तक होती है, वो फर्स्ट पेपर इस बार ट्रिकी ज़्यादा था। प्रश्नों को नए प्रकार, नए प्रश्न नहीं थे, नए प्रकार से डिज़ाइन किए हुए प्रश्न थे, कुछ नए प्रश्न भी थे और कुछ फालतू प्रश्न भी थे जिनकी कोई अभी तक पूछ नहीं थी, वो भी प्रश्न थे इसमें। जैसे इलाहाबाद के किले पे कब कब्जा कर लिया, इस तरह के जो प्रश्न थे तो पहली बार प्रश्न ये पूछे गए थे, ढूंढ ढूंढ के प्रश्न पूछा था। हालांकि इस बार जो देखा गया कि इनका प्रश्न का डिजाइन करने का उद्देश्य ये था कि जो घटना चक्र और पीवाईक्यू जो इसके पहले पेपर पूछे गए हैं वो प्रश्न न मिले लोगों को। आप लोगों की आदत पड़ गई वैसे ही डिजाइन किए हुए प्रश्न आप देखने की। नए प्रश्न नए तरीके से पूछे जाते हैं तो आप लोग घबरा जाते हो। आपकी घबराने की बात होती नहीं है, वो पहले से ही आप देखे हुए होते हैं, उसके एक ऑप्शन को, एक विकल्प या दो विकल्प को पकड़ लेंगे तो आपको पूरा उत्तर मिल जाएगा उसका। खैर वो तो पुरानी बात हो चुकी, पेपर आपके हो चुके हैं। अब कट ऑफ विश्लेषण करते हैं। कट ऑफ बताने के पहले आपको कुछ चीज़ें हम क्लियर कर दें, शायद क्लियर होंगी भी, लेकिन ये हम भी क्लियर कर दे रहे हैं कि 140 ये लगभग पोस्ट है आपकी आरओ की, और किसके लिए? जनरल के लिए, सॉरी ये आरओ की जो सीटें हैं ये सामान्य सीटें हैं। सामान्य मतलब सामान्य वर्ग की नहीं। आपको ज्ञात होगा कि इस बार वैकेंसी आई है बैकलॉग भी, तो बैकलॉग वैकेंसी को छोड़ करके जो सामान्य वैकेंसी है जिसके लिए आप सभी एलिजिबल हैं उसके लिए 140 पोस्ट आई है। तो 140 ये जो पोस्ट है आरओ की, इसमें 56 पोस्ट आपकी लगभग जनरल की हो गई 40 परसेंट के हिसाब से, ठीक है, या इससे कम, क्योंकि महिलाओं का भी इसमें रहेगा, फीमेल कैटेगरी में भी अलग से रहेगा। हालांकि ये पोस्ट आपकी जनरल की है तो बहुत कम है। बैकलॉग वैकेंसी वैकेंसी ज़्यादा है, इसलिए कैटेगरी में S C S T O B C में कट ऑफ काफ़ी कम रहेगी इस बार, अगर जनरल की कट ऑफ देखें उसकी अपेक्षा, क्योंकि सीटें उसमें ज़्यादा हैं, बैकलॉग वैकेंसी भी है। इसलिए इस बार जो कट ऑफ विश्लेषण रहेगा जनरल के लिए तो मैं जो बताऊंगा वो वो तो रहेगा ही, लेकिन ओबीसी एससी एसटी की काफ़ी कम जा सकती है, ये मैं आपको अभी से स्पष्ट कर देना चाहता हूँ। क्यों कम जाएगी इसका कारण मैंने आपको बता दिया। एआरओ की वैकेंसी भी ज़्यादा है तो एआरओ की भी काफ़ी कम कट ऑफ, वैसे भी कम जाती है काफ़ी, इस बार भी काफ़ी कम रहेगी। एआरओ 2016 में कट ऑफ थोड़ी ज़्यादा चली गई थी, इसका कारण था कि 2016 वाले में एआरओ में वैकेंसी बहुत ही कम थी, इस बार वैकेंसी ज़्यादा है तो एआरओ की कट ऑफ पुनः कम रहेगी, 100 के आसपास वाले सेलेक्ट हो जाएंगे। 100 के आसपास वाले एआरओ में अगर हैं आपके दोनों पेपर मिला करके तो सेलेक्ट हो जाएंगे जनरल में। आरओ की बात करें तो आरओ की कट ऑफ वैसे भी कंपटीशन ज़्यादा है, एलिजिबिलिटी इसमें ओ लेवल है नहीं, ठीक है, तो लोग भी संख्या में ज़्यादा हैं और पद कम है। हिंदी का पेपर आसान था, मैंने बताया 55 इजीली टैकल किए जाने वाले प्रश्न थे, 55 कर लिए होंगे आप लोगों ने। फर्स्ट पेपर में उतने कैंडिडेट मिल जाएंगे इनको जिन्होंने 70 या 70 प्लस किए हैं, मतलब जिन जितने को इनको लेना है, तो 70 प्लस 55 ये एक औसत मैं बता रहा हूँ आपको 125, तो 125 से नीचे कट ऑफ नहीं जाएगी, ये आप समझ लीजिए कि आरओ की जो कट ऑफ रहेगी 125 से नीचे नहीं जाएगी जनरल के लिए, 125 से ऊपर रह सकती, नीचे नहीं रहेगी। 125 प्लस वाले ये अपना स्थान सुनिश्चित समझें कि हाँ हम मेंस देंगे। 125 से नीचे वाले वो असमंजस की स्थिति में रहें कि हम देंगे कि नहीं देंगे। तो 125, 125 प्लस वाले ये मान के चलें कि मेंस दे रहे हैं, अगर कोई अकस्मात नहीं हुआ, जो नेगेटिव चीज़ें हैं उसका असर ज़्यादा नहीं रहा। 125 से नीचे वाले वो उम्मीद तो है, ठीक है, कैसा रहा है, कितने लोग एग्ज़ाम दिए हैं, किस तरह के लोग बैठे हैं, बहुत सारी चीज़ें रहेंगी। ठीक है, विगत कई वर्षों से कुछ अनएक्सपेक्टेड चीज़ें देखने को मिली हैं तो देखने को मिल सकती हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन ये जो 125 है ये आपका सेफ स्कोर है। कट ऑफ से भी आगे मैं बात करूंगा, सेफ स्कोर है। 125 प्लस वाले सेफ हैं इस परीक्षा में, जैसा कि पेपर आया था। तो ये रहा आकलन। और मैं आपको बता दूं, साफ साफ कर देता हूं, मैं बार बार हर वीडियो में बताता हूं, फिर बता रहा हूं कि ये मेरा आकलन है, अनुमान है। कोई कमेंट कर रहा था कि आपने झूठ बोला है, झूठ बोलने वाली इसमें कोई बात ही नहीं है, तो मेरा अनुमान है। सही झूठ कुछ भी हो सकता है, ये सही गलत हो सकता है। झूठ तो वहाँ बात आती जहाँ मैंने ये इस आयोग के हवाले से कोई आपको खबर दी हो कि आयोग ने मुझे सूचना दी कि इतनी कट ऑफ जाएगी, ऐसा कुछ नहीं, अनुमान है। और आयोग में भी पूछने पर जो बताते हैं वो भी अनुमान ही बताते हैं, ऐसा नहीं कि कॉपी देख कर आते हैं बताते हैं कितनी कट ऑफ जाएगी। इसलिए झूठ सही नहीं, सही गलत हो सकता है। ये मैं दावा नहीं, गारंटी नहीं दे रहा हूँ इस चीज़ की, ये मेरा एनालिसिस है। एनालिसिस सही गलत हो सकता है, क्योंकि जितने लोग परीक्षा, ढाई लाख लोग परीक्षा दिए हैं, हर व्यक्ति से बात नहीं की जा सकती है। जो लोग जुड़े हैं उनका फीडबैक लेके बात की जा सकती है। फीडबैक जो आया उसके आधार मैंने आपको कट ऑफ बता दिया, ये कट ऑफ रहनी चाहिए। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।